दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। NewsClick के कार्यक्रम hafte ki baat के साथ मैं Urmilesh. hafte ki baat में दोस्तों सबसे पहली हमारी जो खबर है वो है केंद्रीय गृह मंत्री का कश्मीर दौरा। अगस्त 2019 में भारत के संविधान के एक महत्वपूर्ण अनुच्छेद 370, 370, उसके एक विशेष प्रावधान के पूरी तरह निष्प्रभावी किए जाने के बाद और पैंतीस ए को भी निष्प्रभावी किए जाने के बाद ये पहला मौका है जब केंद्र का गृह मंत्री यानी इस सत्ता संरचना का, इस सरकार का कोई वीआईपी, वीवीआईपी कश्मीर दौरे पर गया है। ये पहला मौका है, इतना बड़ा ओहदेदार। लेकिन सवाल इस बात का है कि क्या गृह मंत्री या इस सरकार के नंबर दो कहे जाने वाले व्यक्ति जो राजनेता हैं, जो शख्सियत है, उनका कोई पॉलिटिकल एजेंडा है क्या कश्मीर को लेकर? तीन दिन के इस दौरे का क्या मकसद है? क्योंकि जहां तक सुरक्षा संबंधी जायजा लेने की मीटिंग जो होती है, जायजा लेने के लिए बहुत सारी मीटिंग्स आजकल ऑनलाइन हो जाती हैं, वर्चुअल में। I mean, आप कश्मीर से लेकर के लद्दाख तक कहीं अधिकारियों को बैठा करके और ऑनलाइन बहस कर लेते हैं, चर्चा कर लेते हैं। लेकिन अगर फिजिकल प्रेजेंस है कश्मीर वैली में केंद्रीय गृह मंत्री की, तो उसका क्या मकसद है? क्या कोई बड़ा पॉलिटिकल इनिशिएटिव लेना चाह, लेना चाहती है ये सरकार? अब जैसे अभी जो खबरें आ रही हैं उसके मुतल्लिक जम्मू कश्मीर में, खासकर श्रीनगर में, राजधानी श्रीनगर में इस वक्त बिल्कुल सब गतिविधियां ठप हैं, सिवाय केंद्रीय गृह मंत्री के दौरे के। उस पूरे कश्मीर वैली में और कुछ नहीं हो रहा है। आवागमन ठप कर दिया गया है, दुकानें बंद हैं, सब कुछ ठप पड़ा हुआ है। बस आसमान में ड्रोन की आवाजें आ रही हैं। श्रीनगर के आसमान में सिर्फ ड्रोन ड्रोन, और जमीन पर पुलिस, सिक्योरिटी फोर्स सारे के सारे। तो ऐसे दौरे का क्या कोई मकसद है? मैंने सुना है कि पच्चीस कंपनियां, पचास कंपनियां और गई हैं वहां। इसके अलावा ये भी एक खबर है कि जम्मू कश्मीर की जेल से छब्बीस कैदियों को आगरा तत्काल रातों रात शिफ्ट किया गया है। अब ये सब सुरक्षा इंतजामात हैं, ये जरूरी, आ, कवायद है सरकार के हिसाब से।
तो ये सुरक्षा का जो तामझाम है उसमें क्या कोई सूरत हाल निकल के आ रहा है कि जम्मू कश्मीर स्वयं सुरक्षित रहेगा, उसके अवाम स्वयं सुरक्षित रहेंगे, नागरिक अधिकार बहाल होंगे, राज्य में गतिविधियां चालू होंगी, राजनीतिक नुमाइंदगी जो लोगों की है, जो उसके राजनीतिक नुमाइंदे हैं, क्या उनकी पॉलिटिकल डिस्कोर्स में, सोशल सामाजिक गतिविधियों में उनकी हिस्सेदारी आएगी? हमारा कहने का मतलब है कि क्या विधानमंडल की वापसी होगी? क्या एक फुल फ्लेजेड स्टेट, एक पूर्ण रूपेण एक राज्य की वापसी होगी? गृह मंत्री ने अभी तक, जब मैं आपके सामने अपनी बात रख रहा हूं, तो जो खबरें हमने देखी हैं अभी तक, उसमें ऐसा कोई संदेश अभी तक नहीं दिया है। हो सकता है कल दें, हो सकता है परसों दें, क्योंकि उनको तीन दिन रहना है और अलग अलग क्षेत्रों में रहेंगे। तो 370 का जो मामला है वो सुप्रीम कोर्ट में लंबित है, उसको भी चुनौती दी गई है। एक नहीं अनेक याचिकाएं दर्ज हैं उसके खिलाफ, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने अभी तक इतने दिनों के बाद भी कोई उस पर आगे कार्रवाई नहीं बढ़ाई। क्यों नहीं बढ़ाई, ये तो माननीय लोगों से हम कैसे पूछ सकते हैं, लेकिन ये सवाल तो हैं लोगों के दिमागों में, घाटी के लोगों के दिमाग में भी है और दुनिया भर में लोगों के दिमाग में है कि आखिर कोर्ट में इतने दिनों तक एक याचिका लंबित है, क्यों लंबित है? हम कोई सवाल नहीं उठा रहे हैं, लेकिन लोगों के दिमाग में जो सवाल है उसका क्या करेंगे? और दूसरी बात कि गृह मंत्री या प्रधानमंत्री या इस तरह के बड़े ओहदेदार जब कभी हाल के वर्षों में जम्मू कश्मीर जाते रहे हैं, कोई ना कोई पॉलिटिकल एजेंडा वो जरूर घोषित करते रहे हैं, डायलॉग की प्रोसेस या किसी भी तरह की। तो देखना होगा कि क्या वाकई सरकार के पास कोई पॉलिटिकल एजेंडा है, क्योंकि farooq abdullah ने आज ही मीडिया से उन्होंने बात की और उन्होंने कह दिया, लोगों ने उनसे पूछा कि आपकी क्या प्रतिक्रिया है, तो उन्होंने खुलेआम कह दिया कि जब तक 370 की वापसी नहीं होती और जब तक राज्य को पूर्ण रूपेण राज्य का दर्जा नहीं फिर से बहाल होता, तब तक जम्मू कश्मीर में शांति और अमन चैन उसकी तो कल्पना ही नहीं की जा सकती है, नॉर्मलसी की कल्पना ही नहीं की जा सकती है। ये बातें farooq abdullah साहब ने कही, जो न केवल मुख्यमंत्री रहे हैं बल्कि केंद्र सरकार में, और वो भी अटल बिहारी वाजपेयी यानी एनडीए भाजपा लेड गवर्नमेंट्स के समय भी वो उनके काफी नजदीकी रहे, उनके पुत्र विदेश राज्य मंत्री भी रहे इस एनडीए के साथ। तो अब देखना है कि क्या इस पर होता है। दूसरी जो हमारी महत्वपूर्ण खबर है आज की दोस्तों, वो है माना यह जाता है कि जिस तरह भारतीय जनता पार्टी और शिरोमणि अकाली दल, ये दो दलों का जो गठबंधन है, बल्कि यूं कहा जाए कि भारतीय जनता पार्टी शिवसेना और भारतीय जनता पार्टी अकाली दल, इन इनका जो गठबंधन रहा है, लोग मानते थे कि ये बहुत मजबूत गठबंधन है। मध्यमार्गी जो राजनीतिक संरचनाएं हैं, ये तो राइट विंग की बात हुई, लेकिन जो मध्यमार्गी जो राजनीतिक संरचनाएं अपने राजनीति में हैं, उसमें माना जाता है कि इसी तरह का गठबंधन कांग्रेस और आरजेडी के बीच में रहा है हाल के कुछ वर्षों से, कि आरजेडी और कांग्रेस पार्टी दोनों मध्यमार्गी किस्म की पार्टियां हैं और इनके बारे में कहा जाता था कि सब कुछ हो जाए, बरसात आ जाए, गर्मी आ जाए, जाड़ा आ जाए, दुख आए, सुख आए, लेकिन इनका गठबंधन हमेशा कायम रहता है। लेकिन अभी एक कुशेश्वर स्थान की एक सीट के लिए जो भागलपुर के तारापुर में कुशेश्वर स्थान पर चुनाव हो रहा है, ये बाई इलेक्शन है विधानसभा का, लोकसभा का भी नहीं है, विधानसभा का है। सिर्फ एक सीट कुशेश्वर स्थान के लिए आरजेडी और कांग्रेस के लंबे समय से चले आ रहे अलायंस को लगभग मान लिया गया है कि अब वो टूट गया। भक्त चरणदास जो कांग्रेस के प्रभारी हैं ऑल इंडिया कांग्रेस कमेटी की तरफ से, उन्होंने तो लगभग घोषित कर दिया है कि हमारा गठबंधन नहीं रहेगा और लोकसभा के चुनाव में अगली बार जब आएगा तो हम चालीसों सीट पर लड़ेंगे, और इससे कांग्रेसी बड़े खुश हैं। और बीच में कन्हैया कुमार भी कांग्रेस में आ गए हैं, कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया को छोड़कर, तो लाल झंडा के बदले उन्होंने कांग्रेस का झंडा उठा लिया है। माना यह जा रहा है कि शायद कन्हैया कुमार के आने के बाद कांग्रेस को एक ताकत मिली है और उनको लगता है कि उनके पास एक बहुत अच्छा वक्ता है जो बिहार की जनता को अपने भाषणों से मोबिलाइज कर सकता है। लेकिन प्रश्न यही है कि क्या आज के दौर में जो राजनीति है उसमें एक व्यक्ति, एक नेता, एक अच्छा वक्ता हो, चाहे वो जितना अच्छा उसकी अच्छी छवि हो, क्या वो सामाजिक आधार का पर्यायवाची हो सकता है? क्या वो पॉलिटिकल बेस, पॉलिटिकल कॉन्स्टिट्यूएंसीज का बेस हो सकता है? कांग्रेस के पास यूपी में भी और बिहार में भी नेता तो कुछ जुड़ रहे हैं, लेकिन जनाधार क्या जुड़ रहा है? ऐसे में बड़ा प्रश्न है कि अगर कांग्रेस पार्टी गठबंधन को तोड़ करके और एकला चलो की नीति अपनाती है बिहार में उत्तर प्रदेश की तरह, क्या उससे उसको कोई अच्छा नतीजा मिलेगा?
ये एक बड़ा प्रश्न है। और दूसरा पहलू यह भी है कि क्या कुशेश्वर स्थान की सीट इतनी महत्वपूर्ण है कि इतने लंबे से चले आ रहे, इतने लंबे दिनों से चले आ रहे राजनीतिक गठबंधन को दोनों पार्टियां तोड़ दें? मुझे लगता है दोस्तों ये केवल एक सीट का मामला नहीं है, क्योंकि एक सीट का मामला होता दोनों दलों के बड़े नेता बैठकर सुलझा लेते। कहीं ना कहीं दिल और दिमाग में खोट पैदा हो गई है, कहीं ना कहीं मन में, जिसको कहते हैं मतभेद ही नहीं या मनभेद, इन दोनों पार्टियों में कहीं ना कहीं मनभेद भी पैदा हो गया है। अब देखना होगा इसका क्या राजनीतिक परिणाम सामने आता है। और तीसरी जो दोस्तों हमारी खबर है पंजाब कथा। पंजाब कथा मैं इसलिए कह रहा हूं कि पंजाब की राजनीति में एक अनेक डायमेंशन इस समय है। और एक तो सबसे बड़ी बात है कि देश में किसान आंदोलन चल रहा है और उसमें पंजाब और हरियाणा का जो कम, का जो आ, आ, के घटक जो हैं, खासकर किसान आंदोलनकारी, वो सबसे प्रभावी हैं। पश्चिम उत्तर प्रदेश के भी हैं, लेकिन पंजाब और हरियाणा इसके एक तरह से बुनियादी आधार की तरह हैं इस पूरे किसान आंदोलन के। वैसे तो नैतिक और एक सांगठनिक समर्थन पूरे देश से इनको है, यहां तक कि साउथ इंडियन स्टेट्स जो हैं वहां से भी है। लेकिन पंजाब में जो किसान आंदोलन को लेकर इस वक्त राजनीति हो रही है उसका क्या अर्थ है और उसका क्या कनेक्शन है जो देश की राजनीति है उससे। अभी एक बड़ा मसला सामने आ गया जो मैंने पहले भी चर्चा की है इस पर, कि लखबीर की हत्या, जो एक दलित युवक थे चीमाकला गांव के, उनकी जो नृशंस हत्या की गई, जिसकी भर्त्सना पूरे देश में हर लोकतंत्र प्रेमी व्यक्ति ने की, और वो धरना स्थल से के ही आसपास की गई निहंगों द्वारा। निहंगों में भी एक जो nihang ग्रुप है उसके द्वारा। अब उस nihang ग्रुप ग्रुप के जो सबसे बड़े नेता अमन सिंह अपने को मानते हैं, वो nihang अमन सिंह की केंद्रीय कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर जी के साथ मुलाकात, कैलाश चौधरी जो राज्य मंत्री हैं उनके साथ मुलाकात के चित्र सामने आ गए। भारतीय जनता पार्टी या सरकार में अगर ये चित्र फर्जी होते तो तुरंत खंडन आ गया होता, लेकिन खंडन की बात छोड़िए, इतने दिनों के बाद भी, और उस nihang ने बहुत सारे दावे किए हैं कि सरकार उनको कैसे पटाना चाहती थी किसान आंदोलन को खत्म करने के लिए, लेकिन वो नहीं पटे। अब हम आगे डिटेल में नहीं जाएंगे कि उन्होंने क्या-क्या और कहा, क्योंकि इसका हमारे पास न सबूत है और न तो कहीं अखबारों में ऐसा सबूत छपा है। लेकिन जो उन्होंने बातें उन्होंने बातें कही उनको उद्धृत करना बिल्कुल जरूरी है। और उन्होंने कहा कि हमें तो पटाने की भी कोशिश की गई लेकिन हम तो पटे नहीं, दावा यही। लेकिन सवाल इस बात का है कि उसी nihang ग्रुप के लोगों ने हत्या की, लखवीर की, जिस nihang ग्रुप के नेता ने भारत सरकार के मंत्री और अन्य भारतीय जनता पार्टी के कुछ नेता, एक नेता खासकर पंजाब से और एक पुलिस से हटाया गया एक कर्मी, जो पहले पुलिस था उस पर बहुत सारे आरोप थे, उसको हटा दिया गया था, उसके साथ फोटो थी। तो हमारा यह कहना है कि ये अमन सिंह जो nihang ग्रुप का चीफ है, उसकी सरकार के साथ जो हॉबनॉबिंग है वो क्या है, इस पर क्यों नहीं सरकार अपनी बात कहती। अब ये ठीक है कि इसको समाचार के रूप में मीडिया हमारा, खासकर जो मेन स्ट्रीम चैनल हैं, वो इसको इसको नहीं उठा सकते, उनकी मजबूरी है। लेकिन सरकार को तो जनता के बीच में साफ करना चाहिए कि आखिर ये क्या पहलू है, ये क्या मामला है। इस पर बहुत सारे सवाल उठे हैं कि क्या किसान आंदोलन के खिलाफ कोई ये षड्यंत्र था। और जो स्वर्ण मंदिर के जत्थेदार हैं, मुख्य जत्थेदार अकाल तख्त के, वो ज्ञानी हरप्रीत सिंह, उन्होंने कहा है कि लखवीर सिंह के की हत्या के मामले में एक निष्पक्ष किस्म की हाई लेवल इंक्वायरी अब जरूरी हो गई है। ये सिख पंथ के, सिख जो धर्म है उसके सबसे बड़े तख्त अकाल तख्त के मुख्य ग्रंथी ने भी कहा है, मुख्य जत्थेदार ने कहा है। तो इसलिए बहुत ये बड़ा प्रश्न बन गया है दोस्तों। इसी बीच में बिल्कुल चलते चलते कि कैसे पूर्व मुख्यमंत्री amarinder singh ने एक नई पार्टी फ्लोट करने, नई पार्टी के घोषणा का भी एक संकेत दिया है। उनका कहना है कि हम जल्दी ही एक नई पार्टी बनाएंगे। क्या नई पार्टी भारतीय जनता पार्टी के साथ मिलकर चुनाव लड़ेगी? इस संभावना से उन्होंने इनकार नहीं किया। उन्होंने बस ये कहा कि अगर किसान आंदोलन पर उनके फार्मूले के हिसाब से कुछ काम सरकार कर देती है तो वो निस्संदेह बीजेपी के साथ चले जाएंगे, यानी बीजेपी के साथ गठबंधन कर लेंगे। बाकी उन्होंने अकाली दल के अन्य गुटों की चर्चा की, सुखदेव सिंह ढींडसा का ग्रुप वगैरह वगैरह। तो ये एक बड़ा दिलचस्प पहलू पंजाब की राजनीति में भी उभर रहा है और मुझे लगता है कि किसान आंदोलन जिस मुकाम पर आज है उसमें जरूर कुछ न कुछ निगेटिव या पॉजिटिव कुछ न कुछ निकल निकलने की गुंजाइश बन रही है। क्या होगा ये कहना मेरे लिए अभी भविष्यवाणी करना उचित नहीं होगा। और इसी बीच में yogendra yadav जो प्रवक्ता थे किसान आंदोलनकारियों के, अंग्रेजी हिंदी दोनों में बोलने वाले, उनको सस्पेंड भी कर दिया गया है एक महीने के लिए। उसको लेकर अलग विवाद है क्योंकि क्यों सस्पेंड किया गया, क्या जायज है नहीं है। yogendra yadav का कहना है कि उनका एक नैतिक ये ये पहलू है और ये सिद्धांत है, अगर जो भी मृत व्यक्ति है, चाहे वो इस खेमे का है उस खेमे का है, उसके घर वो गए, इसमें कुछ भी गलत नहीं है। लेकिन उनका कहना है किसान आंदोलनकारियों का कि हमने तो ये नियम निकाला था कि जो लोग उस पक्ष में हैं उनके साथ हम न तो उनके दुख में वो शामिल होंगे न सुख में शामिल होंगे, ऐसा उनका दावा है। लेकिन क्या इस तरह के डिक्टेट और yogendra yadav के कथित डिसिप्लिन तोड़ने के बीच में क्या कोई संवाद नहीं हुआ और क्या संवाद से ये मसला नहीं हल किया जा सकता था? एक बड़ा यक्ष प्रश्न है किसान आंदोलनकारियों के नेतृत्व पर भी कि क्या इस तरह के मसले पर इतना बड़ा फैसला ऐसे जोखिम और ऐसे महत्वपूर्ण दौर में जब किसान आंदोलन के सामने बहुत सारे चैलेंजेज हैं, क्या इस तरह का एक आपस में जो एक एक तरह की इस तरह के मतभेद का मनभेद में तब्दील हो जाना, क्या ये जायज़ है, क्या ये वाकई सही है या इससे बचा जा सकता था? मेरा बस इतना ही सवाल है। और जो अंतिम खबर चलते चलते दोस्तों, ये aryan khan के बारे में, aryan khan को लेकर अब बड़े सवाल ऐसे लोग भी उठा रहे हैं जो महाराष्ट्र की सत्ता में हैं और बार-बार ये कहा जा रहा है कि कहीं ना कहीं ये क्रूज, क्रूज पर जो नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो की छापेमारी है, कहीं उसके पीछे ये कारण तो नहीं है कि जो गुजरात के मुंद्रा पोर्ट पर, यानी adani कंट्रोल जो पोर्ट है, वहां पर जो इतना बड़ा 2988 किलोग्राम जो heroin पकड़ी गई, जिसका मूल्य 21,000 करोड़ माना जाता है, उसकी जो जब्ती हुई उस पूरे घटनाक्रम से कहीं ऐसा तो नहीं कि ये ध्यान हटाने के लिए ये जानबूझकर ये मसला लाया गया है ताकि एक तरफ इसका, इसका एक टारगेट ये कि बॉलीवुड को बदनाम किया जा सके, उसको कमजोर किया जा सके, फिल्म इंडस्ट्री को अपने ढंग से शेप अप किया जा सके, अपना आकार दिया जा सके, और दूसरी तरफ जो मुद्दा है मुंद्रा पोर्ट वाला, उसको कहीं ना कहीं अंधेरे में डाल दिया जाए, कहीं ना कहीं उसको ठंडे बस्ते में डाल दिया जाए, लोगों के ध्यान से उतार दिया जाए, क्योंकि टेलीविजन चैनलों पर सिर्फ और सिर्फ aryan khan की कहानी चल रही है। और aryan khan को कैसे गिरफ्तार किया गया, कैसे उनको लगातार जमानत से अब तक वो वंचित हैं, यह अपने आप में कानूनी हलकों में भी, राजनीतिक हलकों में भी हर जगह एक बड़ा प्रश्न बना हुआ है। तो दोस्तों, हफ्ते की ये जो बात हमारी है, आपने ये सुनी। हम अगले हफ्ते फिर मिलेंगे और अगली बार मिलेंगे तो जरूर हम एक राज्य जो बहुत महत्वपूर्ण राज्य है, अभी हमने पंजाब की चर्चा की, हरियाणा की चर्चा कर दी, अब अगली बार जरूर उत्तर प्रदेश की चर्चा करेंगे। तो इन्हीं शब्दों के साथ नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल।